दोस्तों, मैं Kendriya Vidyalaya के पेपर को लेके आई हूँ, ड्राइंग एंड पेंटिंग का। यह पेपर तेरह फरवरी को हुआ था, जिसके कुछ क्वेश्चन डिस्कस हो चुके थे लेकिन कुछ रह गए थे, उनको लेके मैं अभी आई हूँ। तूतीनामा में किसका वर्णन है? तो तूतीनामा में जो है तोते के प्रेमालाप का वर्णन है, इसको हम यहाँ पे देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये जो है यहाँ पे दिया हुआ है, ये एक्चुअली मुगल काल का है। इसमें लिखा हुआ है कि तूतीनामा 1560 से अड़सठ ईस्वी के बीच का है। तो तोते का प्रेमालाप इस ग्रंथ का विषय है। इसमें 103 चित्र हैं और सन 1330 ईस्वी के आसपास तूतीनामा की कथा ईरान में काफी प्रचलित थी और उसी का मुगलिया रूप तूतीनामा है। और ये ईरान में यह तो, तोते का प्रेमालाप वाली कथा बहुत प्रचलित थी और इसका मुगलिया रूप ही तूतीनामा है। सेकंड क्वेश्चन है, नर्तकी की मूर्ति कहाँ संग्रहित है? नर्तकी की मूर्ति राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। ये है नर्तकी की मूर्ति, ये देखिए, ये कांसे से बनी हुई है और ये प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संथाल परिवार किसकी कृति है? ये शायद दोस्तों ये क्वेश्चन ये था कि संथाल परिवार रामकिंकर बैज की कृति है और ये किस मीडियम में बन रखी, इसी टाइप का क्वेश्चन था। तो इसका आंसर ये है, संथाल परिवार जो है कि राम मूर्तिकार रामकिंकर बैज की कृति है और इसे इन्होंने सीमेंट कंक्रीट से संथाल परिवार नामक शिल्प बनाया है। किसने? रामकिंकर बैज ने। अमृता शेरगिल का जन्म 30 जनवरी सन 1913 को बुडापेस्ट हंगरी में हुआ था और इनके माता जो थे वो भारतीय सिख थे और इनकी माता मरियम हंगेरियन थी और जो अमृता शेरगिल थी इनका जन्म 1913 में हंगरी में ही हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिल्ड्रन सोमनाथ होड़ किस विधि में बना है? चिल्ड्रन जो शिल्प है, कलाकृति है, ये सोमनाथ होड़ की और ये किस माध्यम से बनी है? दोस्तों ये मेरे कुछ सेपरेट नोट्स हैं, इसी इसी में से मैं आपको बता देती हूँ। The children जो है ये एचिंग कॉपर प्लेट पर निर्मित किया गया है और 1958 में ये निर्मित हुआ था और National Gallery of Modern Art New Delhi में ये स्थित है और भुखमरी शोषण आदि को दिखाया गया है और तीन दुर्लभ बच्चों व उनकी माँ को दिखाया गया है। The children जो एक कृति है इसमें, और यह कृति है सोमनाथ होड़ की और ये अभी New Delhi modern National Gallery of Modern Art New Delhi में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का स्थल कौन सा है? एक क्वेश्चन आया था पेपर में कि सिंधु सभ्यता का स्थल कौन सा है, उसमें चार ऑप्शन थे, जैसे कोई भी चार स्थल दे दो, कालीबंगा, लोथल, बनवाली और तीसरा था कालीघाट। कालीघाट। तो क्वेश्चन ये था कि सिंधु सभ्यता का स्थल कौन सा नहीं है? क्वेश्चन यह था कि सिंधु सभ्यता का स्थल कौन सा नहीं है? तो ये ऑप्शन दे रखे थे कालीबंगा, लोथल, बनवाली और कालीघाट। तो कालीघाट जो है सिंधु सभ्यता का स्थल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघोरा नदी के उद्गम पर कौन सी गुफा है? तो बाघोरा नदी के उद्गम स्थल पर अजंता की गुफाएँ हैं। अजंता की गुफाएँ हरे श्रृंगार से आच्छादित मनोहर नीरव एकांकी घाटी में स्थित है। यह घाटी सतपुड़ा से क्रमशः सात कुंडों में गिरती हुई बाघोरा नदी पहाड़ियों को काटती हुआ उनके पैरों में सांप सी लौटती हुई कंपन की तरह मुड़ गई है। तो इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि बाघोरा नदी अजंता की गुफाएँ जो है बाघोरा नदी पहाड़ियों पर हैं। तो इसका आंसर हो गया अजंता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सिंधु सभ्यता का कौन सा पूरा स्थल है? तो राजस्थान में कालीबंगा जो है राजस्थान में है, कालीबंगा राजस्थान में है। गुजरात में सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल, कौन सा स्थल है? तो लोथल, लोथल गुजरात में है जो सिंधु सभ्यता का स्थल है। और यहाँ फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज को प्रथम रूप, राष्ट्रीय ध्वज के प्रथम रूप में बीच में कौन सा रंग था? जो हमारा सर्वप्रथम राष्ट्रीय ध्वज था, उस राष्ट्रीय ध्वज में जो कलर्स थे, तीन कलर, उनमें बीच में कौन सा कलर था, ये क्वेश्चन पूछा गया इसमें। तो इसमें देख सकते हैं दोस्तों आप, इसमें देखिए सर्वप्रथम 7 अगस्त 1906 में बने भारत के राष्ट्रीय ध्वज को पारसी बागान कलकत्ता में सुरेंद्रनाथ बोस ने बंगाल के विभाजन का विरोध करते हुए फहराया था। ध्वज में तीन रंगों को प्रमुखता दी गई थी, नीला, पीला और लाल। नीले रंग पर सात छोटे सितारे और आठवां बड़ा सितारा था और पीले रंग की पट्टी पर नीले रंग से वंदे मातरम लिखा हुआ था और सबसे नीचे बनाए गए लाल पट्टी पर एक और चाँद तारा व दूसरी ओर सूर्य बनाया गया था। तो इसमें लिखा गया है कि बीच में कौन सा कलर था, पीला रंग बीच में था। जो सर्वप्रथम राष्ट्रीय ध्वज था हमारा, उसमें बीच में पीला रंग था। तो इसका उत्तर होगा पीला।